Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 4 जनवरी 2021 के हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स। तो स्टार्ट करते हैं हमारे current affair discussion. First question is, how many services of the urban development department have been notified by the Himachal Pradesh government under Himachal Pradesh public service guarantee act? Himachal Pradesh सरकार ने शहरी विकास विभाग की कितनी सेवाओं को हिमाचल प्रदेश लोक सेवा गारंटी अधिनियम के तहत अधिसूचित किया है? ऑप्शंस हैं 2, 5, 7, 10। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 7। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने 7 ऐसी सेवाएं हैं अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की जिन्हें कि अब Himachal Pradesh public service guarantee act के तहत रखा है। अगर बात की जाए इस एक्ट की तो ये एक्ट है Himachal Pradesh public service guarantee act 2011। Year काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा वो 7 सेवाएं हैं trade licence, road cutting permission, inspection carried out for guaranteeing road cutting permission, verification to ensure proper restoration, property tax, vacant land tax, signage licence, sanction for storage of construction material and movie shooting. ये वो 7 सेवाएं हैं जिन्हें कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने Himachal Pradesh public service guarantee act 2011 के अंतर्गत रखा है। इसके अलावा अगर अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में इन 7 सेवाओं के तहत कोई भी वैकेंसी निकलती है तो उसे Himachal Pradesh public service commission के द्वारा फिल किया जाएगा। अगर बात की जाए अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की तो हमारे अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं सुरेश भारद्वाज, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है शिमला। और अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के अलावा इनके पास town and country planning, housing, parliamentary affairs, law, legal remembrance and cooperation department भी है। Next is, which of the following virus is now spreading in Himachal Pradesh and other states of the country after corona virus? Corona virus के बाद निम्नलिखित में से कौन सा वायरस हिमाचल प्रदेश और देश के अन्य राज्यों में फैल रहा है? ऑप्शंस हैं swine flu, bird flu, common cold, chicken pox. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी बर्ड फ्लू। तो हिमाचल प्रदेश और अन्य राज्यों में जैसे कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, केरला, पंजाब, हरियाणा, इन सभी में बर्ड फ्लू के काफ़ी मामले आए हैं। हिमाचल प्रदेश का जो पौंग डैम है वहाँ पे लगभग 1800 से अधिक माइग्रेटरी बर्ड्स मृत पाए गए हैं। जब इंस्पेक्शन की गई, जांच की गई तो उनमें बर्ड फ्लू पाया गया। अगर बात की जाए पौंग डैम लेक की तो ये लेक ब्यास नदी के ऊपर बनी हुई है जो कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और ये रामसर साइट के अंतर्गत रखी गई है। 19 अगस्त 2002 को इसे रामसर साइट में रखा गया था। हिमाचल प्रदेश में मात्र 3 ही ऐसी लेक्स हैं जो कि रामसर साइट में हैं। एक है हमारी पौंग डैम लेक, दूसरी हमारी चंद्रताल लेक और तीसरी है हमारी रेणुका लेक। और पौंग डैम लेक का एरिया है 307.29 स्क्वायर किलोमीटर। इसके अलावा जो हमारी Pong dam lake wild life sanctuary है उसका एरिया है 207.59 स्क्वायर किलोमीटर। और पौंग डैम हमारे एशिया की और वर्ल्ड की एकमात्र ऐसी लेक है जहां पे कि हर वर्ष लगभग लाखों के करीब माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं।
अगर बात की जाए बर्ड फ्लू की, इसे एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं, एवियन फ्लू भी कहते हैं। मुख्य रूप से ये H five N one influenza virus की वजह से स्प्रेड होता है। सीवियर रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, सांस लेने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है इसकी वजह से, और काफ़ी कम ही ये ह्यूमंस में स्प्रेड होता है, लेकिन ह्यूमंस में स्प्रेड होने का काफ़ी ज़्यादा चांस रहता है। इसके अलावा अगर हम किसी भी नॉनवेज आइटम को, जैसे कि चिकन वगैरह को, अगर उन्हें कुकिंग करके खाते हैं तो ये जो वायरस है H five N one influenza virus है, ये ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर हम हम जो रॉ मीट है उसको बेयर हैंड से, नंगे हाथों से ट्रीट करते हैं तो उससे ये वायरस स्प्रेड हो सकता है। इसके अलावा जुलाई 2015 में भारत को बर्ड फ्लू से फ्री मुक्त कर दिया गया था, जब पिछली बार ये स्प्रेड हुआ था। वर्ष 2010 में H five N eight strain outbreak हुआ था, काफ़ी स्प्रेड हुआ था, और ये एशिया में सबसे पहले जो चाइना है वहाँ पे स्प्रेड हुआ था। वहाँ पे जो डोमेस्टिक डक्स हैं उनमें बर्ड फ्लू पाया गया था। और जो बर्ड फ्लू है इसके दो स्ट्रेन हैं, एक है एच फाइव एन एट और दूसरा है H five N one. H five N eight जो स्ट्रेन है उसके कम चांस होते हैं मनुष्यों में स्प्रेड होने के, लेकिन जो एच फाइव एन वन है, एच फाइव एन वन है उसके ज़्यादा चांसेस होते हैं मनुष्यों में स्प्रेड होने के। Next is which helpline number has been issued by the state government for a quick solution to the problems of the people of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के लोगों की समस्याओं का त्वरित समाधान करने के लिए राज्य सरकार ने कौन सा हेल्पलाइन नंबर जारी किया है? ऑप्शंस हैं one zero one, one double zero one, eleven double zero, two one double zero. इसका करेक्ट आंसर है option C double one double zero. तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिमाचल प्रदेशवासियों की शिकायतों का त्वरित समाधान करने के लिए एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है, जो कि है ग्यारह सौ डबल वन डबल जीरो, और इसे मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन भी कहा जाता है। काफ़ी इंक्वायरीज आती हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं आप शेयर कर सकते हैं और उनका तुरंत निपटारा किया जाता है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन, और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम में सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.